नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आज मैं कुछ बात करूँगी सीट थेरपी के बारे में, जो ये नया कोर्स आ रहा है, कॉम्पिरेंसिर सीट थेरपी, तो ये है क्या? और जब हम सीट के बारे में बात करते हैं, तो वो सीट का हमें जीवन में क्या इस्तमाल है? उससे हम क्या अजीव कर सकते हैं? वो हमें कैसे मदद कर सकता है? और हम क्यू सिखें? ये सब सवाल हमारे मन में होंगे. तो अगर हम सीट के बारे में बात करें, या मैं आप से पूछूंगी सीट क्या होता है? हर किसी ने सीट को देखा है? सीट्स जो जससे ट्री ग्रो होते हैं या आपके किजन में भी बहुत तरकी सीट्स होते हैं आपको मालूम है धनिय का सीट होता है जो धनिया आप यूज करते हैं मेथी जो इस्तिमाल करते हैं उनसे आप सीट भी ग्रो उनसे आप प्लांट भी ग्रो कर सकते हैं तो अगर आप उनको मिट्टी में डाले, उनका proper germination हो, और उनको वो environment मिले, उनको वो सब चीजे मिले, जिससे के जो एक पेड को उगने के लिए जरुवत होती है, तो वो उसको ट्री में transform हो सकते हैं, इसका मतलग कि सीट is capable of giving a life, right? है उसी तरह से जैसे के हम, we also can give life, the same way the dream, seed also has the power, so there is a similarity in seed energy and our energy, and when we combine the two, what will be the effect of it? तो आप जामते हैं, बहुत पार we are low on energy, बहुत पार our organs are low on energy, and there is a disruption, disbalance, जो हमारे system में होता है, body की system में, जिसकी वज़े से हमें disease होती है, या हमें कोई भी problems होती है, तो अगर हमें इन problems को solve करना है, अगर हमें उनका इलाज करना है, उनने cure करना है, तो we can use seed, so it is a complementary medicine, a medicine, a cure which you can use along with the other medicine, या आप independently भी seed therapy को use कर सकते हैं, बहुत सारे chronic problems के लिए, अब अलग अलग तरह की seeds होते हैं, seeds में बहुत पराइटी होती है, बहुत shapes होते हैं, colors होते हैं, sizes होते हैं, उनके एक तरह का flow of energy होती है, जो direction of energy होती है, वो different होती हैं सब seeds में, so हम उनका कैसे इस्तमाल क करें, कौन से seed को, कौन से issue में इस्तमाल करें, कब तक इस्तमाल करें, किस तरह से इनको सभाल के रखें, बहुत सारे चीज़ें जो seeds के बारे में हैं, और ये हम use करते हैं on our hands and our legs, हमारे feet और हमारे हादों पर, तो जो सुजोग के हिजाब से, जो miniature projections है of organs on our hands, और on our feet, उस you learn sujok, you learn seed therapy, and ये एक simple therapy है, simple in the sense कि ये बहुत effective है, और बहुत आसानी से हम इसकी चीज़ों को जोड सकते हैं, चीज़ों को इखटा कर सकते हैं, उनका इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ-साथ, it is unique, so there is lot you need to learn, बहुत कुछ सीथने के लिए है, तो आप लोग सब प्ल comprehensive seed therapy का class, and please join me for the webinar, जो इस साथरे को है की, यारा बजे है, so join me on 18th of this month, that is 18th November at 11 o'clock for the webinar, and उसके बाद, we will start on this journey together, thank you.